हेलो नमस्ते से सिकाल सलाम वालेकूं स्वागत है आप सभी का देशी तड़कवी श्वेता पर कभी कभी हम लोगों के सामने अशी परसीति आती है कि हमें समझने आता कि हम क्या करें कभी अगर अचानक से हमारे ग़र में मेहमान आ जाएं और हमार पर प्रेजंट करने के लिए कुछ नहां हो तो हम सभी की धर में आलू अविलेबल होते हैं आज जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जारी हूँ वो बार्बीकु नेशन की बहुत ही फेमस रेसिपी है जो मैंने परसनली भाइ की थी मुझे बहुत पसंद आई तो मैंने उसको अपने तरीके से उसको मैं आपके करने जादा जादा और बला इकन दबाना बिलकुल मत भूलियागा पला इकन के साथ में आल को आप्शन आता उसे याद से दबाईएगा जिससे आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टाइम मिलता रहेगा तो इनके रेंट कुछ इस प्रकार है रेसिपी के लिए हमें सबसे पहले चाहिए यह बेवी पटैटो अगर आपके पास यह अवेलेबल नहीं है तो आप स्मॉल साइज के पटैटो ले सकते हैं जो कि थोड़ा मीडियम साइज में आते हैं इससे बड़े जो होते हैं आप उनको ले लीजिए हाव परिल कर लीज कर लिए हैं तो हम इनको हलके हाथ से इस तरह से प्रेस करेंगी मैंने गरम नन रख दिया था इसके अंदर हम् डालते हैं और इसको हम घालते हैं हलके हाथ से प्रेस करेंगे और ढाले हैं कि अब शू Pack इसीह तरह सारे अलुप म mदल देंगे समें तो यह हमारे पटेटोस फ्राइब हो रहे हैं तो हमें एक सेलरी प्यार करने हैं जिसके लिए हमें चाहिए दो चम्मच मैदा और दो चम्मच ही हमें चाहिए कॉंड फ्लार इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा फूड कलर बहुत हलका सा पिंच जितना रेट कलर का उप्योग कर रही हूं आप चाहिए तो किसी और कलर का यूज कर सकते हैं इसके अंदर डालेंगे हम थोड़ा सा नमक मैंने तकरीबन आदा चम्मच से थोड़ा कम नमक का यूज कर रहे हूं और इसको हम पानी डालके इसकी एक सेलरी त्यार कर लेंगे एक घोल त्यार करना है जिसमें हमें अपने पटेटोस को डिप करना है इन पटेटोस को पहले तो हम निकाल लेते हैं जो हमारे फ्राइब हो चुके हैं जो अभी रहते हैं उनको छोड़ देते हैं और के अंदर कर दो हमारे फ्राइब हो चुके तो हमने और से बाहर निकाल लिये हैं और तेल को गरम होने के लिए यही रखा हुआ है हमने अभी उसको ठंडी गैस की फ्लेम को हमने स्लो नहीं किया है अभी यह जो हमारी सेलिरी त्यार हुई है इसके अंदर वन बाई वन आप अपने आलूं को कोट करते जाए और तेल में डालते जाएं इस तरह से और इसको अब हमने सुर्याना होने तक फ्राइ करना है तहहीं पटेटो उमारे बहुत अच्छे से फ्राइब हो चुके हैं करारे करारे पचलिए इनको हम और से बाहर भंकाल लेते हैं है और कैसली को करते हैं अप यह प्लेट पे हमने एक्जामी पेपर लगा तियाक है जिस एक्स्टा यह सोख लेगा तो चलिए सात में त्यारी करते हैं इसकी हम कोटिंग बनाने की जो ो पर कोट किया जाएंगा यह लेते हम तंदूरी म्योणि आएं इस कोट किया जाएगा यह लेते हैं हम तंदूरी म्योनिज तो चम्मज लेंगे थोड़ी सी हम अध्रक लसन की पेस्ट बहुत थोड़ी ची फ्लेवर के लिए डालेंगे अपनी क्रीम यह मुस्टर्ट सॉस है जो इसको यह थोड़ी से मसाले हमारे साथ साथ लेया हमारे मसाले डालेंगे हम आदा चम्मच चाट मसाला डालेंगे काली मिर्च पाउडर आदा चम्मच स्पाइस के लिए और इसको हम मिक्स करेंगे अब चाहें तो चिली फ्लेक्स का भी उपयोग कर सकते हैं बट वो इतना अच्छा नहीं लगेगा और अपने ये पटैटो जो आपने करें हैं इसके अंदर हम टालेंगे और इसको अच्छे से हम कोट करेंगे यह हमारी अच्छे से हो चुकी है तो चलिए करते हैं प्लेटिंग करेंट इस्टिंग बताएं स्वाथ कैसा है आपको आजएगे क्रिस्पी का तो आपने अंदाजा लगा ही लिया देख लिया आपने कितना क्रिस्पी है मज़ा है मस्टर्ड सॉस का स्वार तंदूरी म्यून इसका स्वार बहुत ही उभर के आ रहा है और जाय का मुझ में जो घुल रहा है उसके तो कहने अगे अदि का बनाएगा तभी आपको मालंब पड़ेगा कि कैसा सौध है तो मत भूल अबलों के सात में वालको स्पीशन आता हो सब्सक्रत बढ़ीया हो जिस्सें ने नई और अने-वाली हर नोडिपिए शार मिलती रहे आपको तब तक झाल झाल झाल